अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारा सेकंड चैप्टर है vectors, scalars and vectors product, ठीक है। ये आपने सेकंड ईयर में पढ़े भी हुए हैं, तो एक दफ़ा रिव्यू मैं आपको करवा देती हूँ। स्केलर प्रोडक्ट को डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो ए डॉट बी कैसे लेते हैं? A magnitude B magnitude cos of theta. ये थीटा मींस कि ए और बी वेक्टर के दरमियान जो एंगल बनता है उसको क्या कहते हैं? थीटा। और जो एंगल हम हम थीटा लेते हैं वो हमेशा एंटी क्लॉकवाइज एंगल लेते हैं। उसके बाद है आपके पास, यानी कि बी डॉट ए ले लो या ए डॉट बी ले लो, एक ही बात होती है। बी डॉट ए ले लो, B magnitude A magnitude और कॉज ऑफ थीटा, यानी कि दोनों वेक्टर्स के दरमियान जो एंगल है वो वो लिया जाता है। तो A dot A B is equal to A dot B is equal होता है बी डॉट ए के, क्योंकि ये कम्यूटेटिव लॉ होल्ड करता है वेक्टर प्रोडक्ट स्केलर प्रोडक्ट में कम्यूटेटिव लॉ। ए बी ले लो या ए डॉट बी ले लें या बी डॉट ए ले लें तो वो आपके पास कम्यूटेटिव होता है और इसको इनर प्रोडक्ट कहते हैं, बिटवीन द इनर प्रोडक्ट भी कहते हैं इसको, बिटवीन टू वेक्टर्स के दरमियान डॉट प्रोडक्ट भी कहते हैं, स्केलर प्रोडक्ट भी कहते हैं। उसके बाद आपके पास है, आपने एंगल किस तरह निकाल, आप देखो हम जब मैग्नीट्यूड निकालते हैं, ठीक है, जब डॉट प्रोडक्ट आप लेते हैं ना, तो अगर तो डॉट प्रोडक्ट का आंसर ज़ीरो आ जाए, ठीक है, तो कॉस ज़ीरो आपके पास डॉट प्रोडक्ट का आंसर क्या आ जाएगा? ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। तो अगर कॉज, इसका क्या मतलब है, A dot A magnitude B magnitude cos of theta is equal to zero, तो ए मैग्नीट्यूड और बी मैग्नीट्यूड तो ज़ीरो नहीं होंगी, क्योंकि ए वेक्टर भी नॉन ज़ीरो है और बी वेक्टर भी आपके पास क्या है, नॉन ज़ीरो। दोनों नॉन ज़ीरो वेक्टर्स का अगर dot product equal to zero आ जाए, ठीक है, तो इसका क्या मतलब है, cos theta is equal to zero है, cos theta is equal to zero तो कॉस इनवर्स उधर ले जाएंगे, ठीक है, तो थीटा की वैल्यू क्या आ जाएगी, नाइन्टी डिग्री। इसका क्या मतलब है, अगर दो वेक्टर्स आपस में परपेंडिकुलर हैं तो उनका डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, मस्ट होगा, वो ज़ीरो आएगा दो वेक्टर्स के दरमियान। अगर उसने चेक करने के लिए आपको क्वेश्चन दे दिया जाए कि check these vectors are parallel या नॉन पैरेलल, यानी परपेंडिकुलर हैं, पर पैरेलल हैं या परपेंडिकुलर हैं, तो आपने क्या करना है, उनका डॉट प्रोडक्ट लेना है। अगर डॉट प्रोडक्ट डॉट प्रोडक्ट लेने से आंसर ज़ीरो आ जाए तो इसका क्या मतलब है कि वो परपेंडिकुलर वेक्टर्स हैं, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट परपेंडिकुलर वेक्टर्स का डॉट प्रोडक्ट आपके पास क्या होता है, नाइन्टी डिग्री होता है, ठीक है। उसके बाद है, हमें पता है जब आप मैग्नीट्यूड लेते हो किसी भी वेक्टर की, तो मैग्नीट्यूड हम किस तरह लेते हैं, ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, बी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर। हम किसी भी वेक्टर की देखें, जैसे आप मैग्नीट्यूड लेते हैं, ए वेक्टर लिया तो ठीक है, A one I, A two J और ए थ्री के आपके पास है। तो जब आप इसकी मैग्नीट्यूड लेंगे, ठीक है, तो ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड कैसे लेंगे, ए वन आई का स्क्वायर, आई के कोएफिशिएंट का स्क्वायर, जे के कोएफिशिएंट का स्क्वायर एंड के के कोएफिशिएंट का स्क्वायर। तो आप देखो ये बेसिकली है क्या, ये ए डॉट ए है, यानी A vector, A vector I, A two J, A three K dot product A vector I, A two J और ए थ्री के।
बेसिकली ये इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करोगे तो यही मिलेगा। आई को आई के साथ डॉट प्रोडक्ट लिखते हैं, जे का जे के साथ डॉट प्रोडक्ट होता है और के का के के साथ डॉट प्रोडक्ट। तो इसलिए ए मैग्नीट्यूड के स्क्वायर को हम लिख सकते हैं A vector dot A vector. अभी मैंने आपको बताया कि ए डॉट बी जो होता है ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर बी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर कॉज ऑफ थीटा होता है। थीटा वो एंगल होता है जो इन दोनों वेक्टर्स के दरमियान में होता है, यानी ए वेक्टर है और ये आपके पास बी वेक्टर है और थीटा इन दोनों के दरमियान का वेक्टर आपके पास आता है, वो आपके पास। अब आप अगर चेक करना हो कि check these vectors, these vectors are perpendicular, यानी कि ये परपेंडिकुलर हैं या नहीं, ठीक है, तो आपने क्या करना है, इनका डॉट प्रोडक्ट लेना। अगर तो डॉट प्रोडक्ट आंसर ज़ीरो आ गया तो वो परपेंडिकुलर, अगर आंसर ज़ीरो नहीं आएगा तो वो परपेंडिकुलर नहीं है। क्यों ऐसे कैसे करते हैं, क्योंकि ये dot product equal to zero, इसको इक्वल टू ज़ीरो पुट करेंगे, ये इसकी value cos theta is equal to zero, तो इसका क्या मतलब है कॉस थीटा, क्योंकि ये नॉन जीरो वेक्टर्स हैं तो इसका मतलब है cos theta is equal to zero. Cos theta कब जीरो होता है, जब theta is equal to cos inverse of zero, तो कि जीरो वैल्यू कब देता है, जब थीटा नाइन्टी डिग्री होगा तो कॉस नाइन्टी पर आपके पास क्या होता है, ज़ीरो होता है। उसके बाद है आप डॉट प्रोडक्ट निकालते कैसे हैं, और दूसरी बात मैंने आपको बताया कि डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, कम्यूटेटिव होता है, ए डॉट बी बराबर होता है बी डॉट ए के होता है, ठीक है। इसी तरह I dot I one होता है, क्योंकि ये यूनिट वेक्टर्स हैं, आई आई जे और के, ये तमाम के तमाम आपके पास क्या कहलाते हैं, ये यूनिट वेक्टर्स कहलाते हैं। और यूनिट वेक्टर्स उसको कहते हैं जिसकी मैग्नीट्यूड वन हो। यूनिट वेक्टर उसको कहते हैं जिनकी मैग्नीट्यूड आपके पास क्या होती है, वन होती है, वो वेक्टर्स आपके पास यूनिट वेक्टर्स कहलाते हैं। अब I dot I भी वन होता है, जे डॉट जे भी वन होता है और के डॉट के भी आपके पास क्या होता है, वन होता है। लेकिन I dot J जो होता है, अगर डॉट प्रोडक्ट लें, क्योंकि ये, ये आई के along unit vector, X axis के अलोंग यूनिट वेक्टर्स होता है, ये जे जो होता है वाई एक्सिस के अलोंग होता है और ये के जो होता है वो जेड एक्सिस के अलोंग होता है। तो ये जो एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ये एक्स एक्सिस होते हैं, ये तीनों आपस में एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं, ये नाइन्टी के एंगल बनाते हैं। तो इसलिए आई का मैग्नीट्यूड ले लो, जे की मैग्नीट्यूड लो और कॉज ऑफ 90 डिग्री, इनके दरमियान एंगल क्या होता है 90, कॉज 90 क्या होता है जीरो, इनकी मैग्नीट्यूड वन, ये वन मल्टीप्लाई बाय जीरो, तो तमाम आंसर क्या आ जाएगा जीरो। तो इसलिए I dot I भी one, J, sorry I dot J one, J dot K one और के डॉट I one, यानी कि ऑपोजिट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर वन आ जाएगा, सेम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर, सॉरी ऑपोजिट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर जीरो आ जाएगा, सेम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपके पास वन आ जाएगा। जैसे ये कैसे निकलता है, ये ऐसे निकलता है, आई की मैग्नीट्यूड, जे की मैग्नीट्यूड और कॉज ऑफ जीरो, तो कॉज जीरो जो होता है वो वन होता है, तो ये भी वन, ये भी वन और ये भी वन, तो वन मल्टीप्लाई बाय वन तो आपके पास क्या आ जाएगा, आंसर वन आ गया।
तो इस तरह आपके पास यानी ऑपोजिट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर ज़ीरो आ जाएगा, सेम के साथ ये सारा उसने थॉरली एक्सप्लेन किया हुआ है कि ऑपोजिट के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपके पास क्या आएगा, ज़ीरो आ जाएगा, और सेम के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर आपके पास क्या आएगा, वन आएगा। तो आप डॉट प्रोडक्ट लेते कैसे हैं, जैसे अब ए वेक्टर आपको दिया हुआ है A I, A one I, A two J और ए थ्री के, आपने बी, बी वेक्टर लेना है B one I, B two J और बी थ्री के। तो जब ए डॉट बी निकालेंगे तो सेम के साथ आई का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट हो जाएगा, जे का जे के साथ और के का के का। क्यों? क्योंकि आई का आई के साथ डॉट प्रोडक्ट वन आता है, आई का जे के साथ डॉट प्रोडक्ट भी जीरो आ जाएगा, आई का के के साथ भी डॉट प्रोडक्ट जीरो आ जाएगा, इसलिए हम वो नहीं लिखेंगे। तो इसका इसके साथ डॉट लिखेंगे तो ए वन बी वन और I dot I, similarly A two B two J dot J और similarly A three B three K dot K. तो ये भी वन, ये भी वन और ये भी वन, तो क्या आ जाएगा A one B one, A two B two और ए थ्री बी थ्री। तो ये है आपके पास फार्मूला डॉट प्रोडक्ट निकाल। अगर तो थीटा दिया गया है तो वेल एंड गुड, अगर तो थीटा गिवन है तो आपने ये वाला फार्मूला लगा लेना है। थीटा गिवन होगा तो ए की वेक्टर भी दिया होगा, बी वेक्टर और थीटा भी दिया होगा, तो आपने मैग्नीट्यूड निकाल लेनी है, ठीक है। अगर आपके पास मैग्नीट्यूड, अ, वेक्टर सिर्फ दिए हुए हैं, थीटाज नहीं दिए हुए, तो आपने क्या करना है, A one B one, A two B two और ए थ्री बी थ्री को डॉट यानी कोफिशिएंट्स को आपस में मल्टीप्लाई करना तो आपके पास डॉट प्रोडक्ट निकलेगा। अब आ-, आगे है कि आपने एंगल किस तरह फाइंड आउट करना है, वेक्टर्स के दरमियान एंगल किस तरह कैलकुलेट करते हैं एंगल्स, ठीक है। तो एंगल सेम उसी तरह ही करेंगे, आपके पास A dot B dot A magnitude B magnitude cos of theta दिया हुआ है, तो इसमें से थीटा की वैल्यू निकालें तो कॉस थीटा कैसे आएगा, ए डॉट बी डॉट, ये इधर मल्टीप्लाई और उधर जाके क्या हो जाएगा ए मैग्नीट्यूड और बी मैग्नीट्यूड, तो ये उसकी वैल्यू आ गई, ठीक। इस तरह कैलकुलेट आपने फाइंड आउट कर लेना है। अब आपके पास है, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल नंबर वन है, एग्जाम्पल नंबर वन उसने दी हुई है discuss the magnitude of the vector, ये वेक्टर दिया गया और also unit vector. Unit vector कैसे निकालते हैं, वेक्टर को वेक्टर की मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे तो यूनिट वेक्टर निकल आएगा। तो ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड जैसे आप पहले पिछली एक्सरसाइज में मैग्नीट्यूड निकालते हो वैसे भी निकाल सकते हो, बात वही है, यानी इसका स्केयर आई के कोएफिशिएंट का स्केयर, जे के कोएफिशिएंट का स्केयर और के के कोएफिशिएंट का स्केयर, ठीक है। और यूनिट वेक्टर कैसे निकालेंगे, इसी वेक्टर को उसकी मैग्नीट्यूड से क्या कर देंगे, वेक्टर को वेक्टर की मैग्नीट्यूड से डिवाइड करेंगे, थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो वो इसका यूनिट वेक्टर निकल आएगा। उसके बाद ये देखें, अब उसने ये दिया हुआ एग्जाम्पल नंबर टू है, एग्जाम्पल नंबर टू दिया है find the angle between the two vectors whose magnitude is fourteen and seven, यानी दोनों वेक्टर्स की मैग्नीट्यूड दी हुई है उसने, ठीक है, एक है फोर्टीन और सेवनटीन, उन दोनों के दरमियान एंगल क्या दिया हुआ है theta sixty degree, find their scalar product, यानी स्केलर प्रोडक्ट यानी ए डॉट बी निकालें। तो ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड भी उसने दी हुई है फोर्टीन, बी वेक्टर की मैग्नीट्यूड सेवन दी और थीटा उसने क्या दिया नाइन्टी, तो सेम आपने उसकी वैल्यू पुट करनी, ए डॉट बी के A magnitude B magnitude cos of theta, तो इसकी वैल्यू पुट करें, इसकी वैल्यू, तो ये आपके पास आंसर आ गया। ये तो इसने वैसे ही लेट कर लिया ना, ए वेक्टर ये है बी वेक्टर ये है, तो दोनों का स्केलर प्रोडक्ट आपके पास ये आ गया।
सिमिलरली जो ये वाला क्वेश्चन है, ये example number three important example है। Find the unit vector whose आपने यूनिट वेक्टर निकालना है which makes the angle ठीक है of the 45 degree with the vector यानी इस वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई करेगा, ठीक है ए वेक्टर के साथ, और यानी कि उसे हमने वो वेक्टर फाइंड आउट करना है जो ए वेक्टर के साथ 45 का एंगल बनाता है और बी वेक्टर के आपके पास 60 का एंगल बनाता है तो आपने वो वेक्टर फाइंड आउट करना है। हम लेट कर लेते हैं वो यूनिट वेक्टर जो है वो है एक्स वाई और जेड यानी कि वेक्टर को लिखने के नोटेशंस है ना, या तो कॉमास की में लिख लो तो आई जे के नहीं लिखे जाते, अगर कॉमास में नहीं लिखने प्लस के साइन के साथ लिखने तो फिर साथ आपके पास आई जे के होने चाहिए, ठीक है। You x Y and जी तो अग, तो आपके पास ये यूनिट वेक्टर है, यूनिट वेक्टर की मैग्नीट्यूड क्या होती है? वन, एक इक्वेशन आपके पास ये निकल आएगी, एक उसने आपको ये दिया हुआ है, ये मैं आपको एग्जाम्पल करवा देती हूँ, इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल आपके पास ये दी हुई है, आप लेट कर लें कि you vector आपके पास दिया हुआ है X I plus Y J और जेड के, ये वेक्टर उसने आपको दिया है। आपने क्या करना है, इसकी मैग्नीट्यूड फाइंड आउट करनी है। मैग्नीट्यूड है तो ये X square plus Y square plus Z square, तो ये किसके बराबर आ जाएगा वन, क्योंकि उसने कहा ये यूनिट वेक्टर है, तो जो वो वेक्टर यूनिट वेक्टर होता है जिसकी मैग्नीट्यूड आपके पास क्या होती है वन। तो एक इक्वेशन आपके पास ये है कि दोनों तरफ स्केयरिंग कर लें, तो X square plus Y square plus Z square is equal to one, तो ये इक्वेशन नंबर वन आपके पास ये आ गई, ठीक है। दूसरी इक्वेशन आपके पास ये है, अब उसने कहा है कि जो वेक्टर आपने you vector find करना वो ए के साथ जब डॉट प्रोडक्ट लेता है, ठीक है, तो यू की मैग्नीट्यूड, ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड और कॉज ऑफ 45 डिग्री, तो उसका एंगल क्या बनता है, cos of 45 degree angle बनता है। तो आपने क्या करना है, ये इन दोनों का आपस में मल्टीप्लाई करना है। ए वेक्टर उसने आपको दिया हुआ है, ए वेक्टर उसने आपको दिया हुआ है two I plus two J और माइनस के, तो जब आप इसका डॉट प्रोडक्ट you के साथ लोगे तो two X plus two Y minus Z is equal आ जाएगी, इसकी मैग्नीट्यूड आ जाएगी, इसकी मैग्नीट्यूड वन है और इसकी मैग्नीट्यूड ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड निकाल लें, क्या निकलती है, ए वेक्टर की मैग्नीट्यूड आपके पास आती है टू का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो ये आ जाएगा four plus four, four plus four, four plus four plus one nine, nine आ जाएगा तो अंडर थ्री थ्री आ जाएगा, ठीक है। थ्री तो फोर्टी फाइव डिग्री का जो एंगल होता है वन ओवर अंडर टू होता है, ठीक है। तो आपके पास एक इक्वेशन ये आ जाएगा two X plus two Y minus Z is equal to आ जाएगा थ्री ओवर अंडर टू। एक इक्वेशन आपके पास ये आ जाएगी इक्वेशन नंबर टू। सिमिलरली उसने कहा है कि यू डॉट बी लेंगे तो यू की मैग्नीट्यूड, बी की magnitude and cos of sixty degree, तो उसने बी जो वेक्टर आपको दिया हुआ है वो दिया हुआ है zero I plus J minus K, ठीक है। तो इसकी जो मैग्नीट्यूड आएगी तो वो आपके पास अंडर रूट टू आएगी। तो इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करो तो zero X plus Y plus Y minus minus Z is equal आ जाएगा, इसकी मैग्नीट्यूड वन और इसकी अंडर रूट टू, और कॉस सिक्सटी डिग्री पे आपके पास जो वैल्यू होती है वो वन ओवर अंडर रूट टू होती है।
कॉस सिक्सटी में वन ओवर टू होती है, cos sixty degree one over two होता है। तो ये अंडर रूट ऊपर है नीचे, तो वो नीचे आ जाएगा, तो y minus z is equal आ जाएगा वन ओवर टू। ये इक्वेशन नंबर थ्री। आपको इक्वेशन नंबर, इन तीनों इक्वेशन को सिमल्टेनियसली सॉल्व करना और एक्स, वाई और जेड की वैल्यू फाइंड आउट करनी। तो आप क्या करेंगे, इसमें से वाई की वैल्यू निकालोगे तो वो आपके पास किस शक्ल में आ जाएगी, जेड की शक्ल में आ जाएगी, ठीक है। तो ये इक्वेशन इसमें पुट करना, तो इसमें से आपके एक्स की वैल्यू जेड में आएगी, ठीक है। ये put in three, put in two, जब आप इसको टू में पुट करोगे तो two x plus two under two z minus z is equal to three under two. तो इस सबको उठा कर उधर लेंगे तो टू एक्स, तो ये अंडर रूट ऊपर चला जाएगा, ये under root two minus one into z, ये पहले अंडर रूट टू ऊपर ले जाओगे फिर जेड इसमें से कॉमन निकालेंगे, z is equal to three over under root two. तो ये आ जाएगा एक्स की वैल्यू आपके पास आ जाएगी three over under root two minus under root two minus one z, और ये ओवर में आ जाएगा वन बाई टू। तो ये एक्स की वैल्यू, ये वाई की वैल्यू, ये एक्स और वाई की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन में पुट करना। वाई भी इन टर्म्स ऑफ जेड है, एक्स भी इन टर्म्स ऑफ आपके पास क्या जेड है, तो ये पूरी इक्वेशन आपके पास क्या आ जाएगी, जेड में आ जाएगी। जब ये पूरी इक्वेशन आपको जेड में आ जाएगी तो ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनेगी। तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सिमल्टेनियसली आपने सॉल्व करना है, सॉल्व करके आपने इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है, यानी कि इस तरह क्वेश्चन को सॉल्व सिंप्लीफाई करना है, ठीक है। मैं आपको इसके ना पिक्चर्स भी खींच के सेंड कर दूँगी ग्रुप में। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल नंबर फोर है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल नंबर फोर उसने कहा हुआ है the resultant of the two vectors A and B is perpendicular to A, यानी कि उसने कहा है यानी कि ए और बी का जो रिजल्टेंट है ए प्लस बी, ठीक है, वो परपेंडिकुलर किसके, ए के, तो इसका मतलब है ए के साथ जब वो डॉट प्रोडक्ट लेगा तो उसका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो आ जाएगा। उसने कहा फाइंड द रिजल्टेंट, उसने कहा है show that the resultant of two A plus B is perpendicular to B, यानी कि टू ए प्लस बी को मल्टीप्लाई डॉट प्रोडक्ट लें बी के साथ तो वो आंसर क्या होना चाहिए, जीरो आना चाहिए। एंड if अगर बी मैग्नीट्यूड किसके बराबर हो जाएगा, टू ए मैग्नीट्यूड के। अब उसने ये गिवन दिया हुआ है कि sum of the A plus B क्या है, परपेंडिकुलर किसके, ए के, तो इसका डॉट प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, जीरो, तो जीरो आएगा, ठीक है। तो आप डॉट प्रोडक्ट ले लें, A dot B is equal to A plus A dot A, A dot A को क्या लिखते हैं, ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर लिखते हैं। ए डॉट ए क्या होता है, ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर होता है, तो ये मैग्नीट्यूड का स्क्वायर लिखा उसने और ये उधर चला गया, ठीक है। अब आपने ये साबित करना है इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट क्या आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो आपने इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट लें तो बी के साथ डॉट प्रोडक्ट ले लिए, बी, बी की बी के साथ डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, बी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, तो ये उधर चला जाएगा। तो आप देखो ये ऊपर वाले बी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर उधर चला गया, तो आपको देखो ऊपर, ऊपर से आपके पास गिवन है जो बी मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है वो टू ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है, ठीक है। और ए डॉट ए यहाँ से आपको पता चला, यानी कि B dot B A dot B किसके बराबर है, माइनस ए मैग्नीट्यूड का स्क्वायर, और इस यहाँ से आपको पता चला कि बी मैग्नीट्यूड किसके बराबर है, टू ए मैग्नीट्यूड के। तो यहाँ पे स्क्वायर है तो दोनों साइड पे क्या आ जाएगा, स्क्वायर, तो ये स्क्वायर, तो ये भी टू का स्क्वायर आएगा, ये दोनों साइड पर मैग्नीट्यूड के स्क्वेयर्स आ जाएंगे तो ये कैंसिल आउट हो गया, आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब उसके बाद है क्वेश्चन एग्जांपल नंबर फाइव है। एग्जांपल नंबर फाइव उसने कहा है find the value of lambda कि ये दोनों वेक्टर्स आपस में क्या है, परपेंडिकुलर है, तो आपने क्या करना है, इनका डॉट पर इक्वल टू जीरो लेकर उसके पास आपने उसकी वैल्यू लैम्डा की वैल्यू फाइंड आउट कर लेनी है। उसके बाद है आपके पास दिया हुआ है कोसाइन लॉ निकालना है, ए वेक्टर भी दिया है, बी वेक्टर भी दिया, तो ए वेक्टर और बी वेक्टर का पहले डॉट प्रोडक्ट ले लेना है, फिर ए की मैग्नीट्यूड निकालना, बी की मैग्नीट्यूड, दोनों को डिवाइड कीजिएगा तो आपके पास आंसर आ जाएगा। सिमिलरली एग्जाम्पल नंबर सेवन है, ये भी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। उसने कहा ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड और ए माइनस बी के मैग्नीट्यूड दोनों बराबर हैं, तो आप साबित करें ए और बी परपेंडिकुलर हैं, दोनों मैग्नीट्यूड बराबर हैं, तो इसका मतलब कि दोनों का स्क्वायर्स भी आपस में बराबर है। ये बात हमेशा याद रखिएगा कि जो हमने, मैंने कहा जो मैग्नीट्यूड होती है ना वो under root A dot A होती है, ठीक है। दोनों तरफ स्क्वायर लेंगे तो ए का स्क्वायर बराबर हो जाएगा ए डॉट ए, तो इसका क्या मतलब है कि ए डॉट ए को मैग्नीट्यूड का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मैग्नीट्यूड को वेक्टर की सिंबल में लिखना हो तो ऐसे लिख सकते हैं, सिंपल ऐसे ए आम लिखना हो तो ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। ये वेक्टर के दरमियान डॉट प्रोडक्ट है तो ये मैग्नीट्यूड है, मैग्नीट्यूड एक नंबर होता है, वो स्केलर क्वांटिटी होती है, तो मैग्नीट्यूड इस तरह ब्रैकेट्स लगाकर ऊपर एरो हेड लगाकर भी लिखा जा सकता है, सिंपल ऐसे मैग्नीट्यूड भी लिख सकते हैं। तो इसलिए जहाँ भी मैग्नीट्यूड का स्केयर आएगा, सॉरी यहाँ स्केयर आना है, जहाँ भी मैग्नीट्यूड का स्केयर आएगा तो इसका मतलब होता है कि उस वेक्टर का उस वेक्टर के साथ ही डॉट प्रोडक्ट आना है। सिमिलरली आपके पास जो ये है यानी कि ए प्लस बी का मैग्नीट्यूड है, तो ये माने से तब दोनों की तरफ स्केयरिंग करेंगे ना मैग्नीट्यूड, तो इसका मतलब क्या है इस वेक्टर का इसी वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट, मैग्नीट्यूड का स्क्वायर है, तो ये वेक्टर इस वेक्टर का इसी वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट, इस वेक्टर का इस वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट, तो उसने सिंपली इसका डॉट प्रोडक्ट लिए हैं, डॉट प्रोडक्ट लेकर उसको सिंप्लीफाई किया तो आपके पास आंसर आ गया, ठीक है। एप्लीकेशन टू ज्योमेट्री आपके सिलेबस में शामिल नहीं है, ये इसकी थ्योरी थी और इसकी एग्जाम्पल्स थी, ये अच्छे से कर लो, फिर मैं इंशाअल्लाह ताला इसके लेक्चर्स भी अपलोड कर रही हूँ। ओके, अल्लाह हाफिज़।